Hello all the viewers, जैसे कि आप लोग सभी को मालूम है, लास्ट सैटरडे आसाम में HSLC exam का रिजल्ट दिया हुआ है। तो इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट ने बहुत अच्छा रिजल्ट किया है, तो मेरा heartiest congratulation to all of them. But कोई कोई स्टूडेंट ऐसा है जिनको उन लोगों का एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं मिला है। जैसे कि किसी किसी को एक दो मार्क्स के लिए दो तीन सब्जेक्ट में लेटर नहीं मिला, और ऐसे कोई स्टूडेंट है जिन लोगों को एक दो मार्क्स के लिए क्या हुआ, पास नहीं कर पाए। तो मुझे पर्सनली बहुत सारे पेरेंट्स ने पूछा कि अभी क्या कुछ किया जा सकता है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस क्वेरीज के ऊपर एक वीडियो बनाया जाए। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आप लोग एंड तक देखें, क्योंकि इसके उपाय पूरा लास्ट में ही आप लोगों को मालूम पड़ेगा।
तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए आपको पहले सेवा के वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको पहले आपका गूगल क्रोम साइट यूज़ करना पड़ेगा। तो क्रोम पहले ओपन करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को सेवा के online portal SEBA online dot O R G type करना पड़ेगा। SEBA online dot O R G करके इसको सर्च करने के बाद सेवा के वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ऐसे इंटरफेस आ जाएगा आप लोगों के सामने। तो यहाँ पे आप लोग नीचे जाके यहाँ पे देखेंगे कि portal for rechecking and photocopy ये न्यू है, इसमें आप लोगों को क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद ऐसा लिखा आएगा, please use a desktop और laptop device for using the services. तो यहाँ पे बोल रहा है कि ये सर्विस यूज़ करने के लिए आपको डेस्कटॉप या लैपटॉप यूज़ करना पड़ेगा। आप फिर भी आपके मोबाइल पे ये सर्विस यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो थ्री डॉट है राइट कॉर्नर पे, यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद ऐसे नीचे आएगा डेस्कटॉप साइट। तो डेस्कटॉप साइट पे आपको एक बार जस्ट क्लिक कर देने से आपका मोबाइल पे डेस्कटॉप साइट ओपन हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्या करना पड़ेगा, इंस्ट्रक्शन टू द एप्लीकेंट्स, जो कैंडिडेट है उसके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन है पहले से, वो सब चीज़ रेडी करके रखना पड़ेगा। जैसे क्या है, एडमिट कार्ड जो ओरिजिनल है उसका क्या करना पड़ेगा, स्कैन कॉपी करके रखना पड़ेगा। तो स्कैन आप लोग क्या कर सकते हैं, आपका मोबाइल फ़ोन से भी आप स्कैन करके रख सकते हैं, लेकिन मोबाइल फ़ोन से फ़ोटो उठवाने के बाद क्या होगा, उसका साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, तो आपको वो फिर से रिसाइज करना पड़ेगा। वो फ़ोटो का साइज़ 500 के बी के अंदर रहना पड़ेगा, नहीं तो अपलोड नहीं होगा। इसके बाद कैंडिडेट का रोल नंबर, रोल एंड नंबर चाहिए। और इसके बाद मैं बाद में बता दूंगा क्या है details of debit credit card. जब ऑनलाइन आप पेमेंट करेंगे तो डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से आप कर सकते हैं। तो इसके लिए आप जैसे भी करेंगे वो डिटेल्स आपके पास रखना पड़ेगा। इसके बाद ईमेल आईडी अगर है तो ईमेल आईडी होने से अच्छा है, ईमेल आईडी रखना है, नहीं तो आपका मोबाइल नंबर तो चाहिए ही है। मोबाइल नंबर आपका देना पड़ेगा एप्ली-, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के टाइम में। इसके बाद क्या है, यहाँ पे दो सिस्टम है। अगर आप Recheck करवाते हैं, सिर्फ Recheck करवाते हैं तो इसके लिए पार पेपर के लिए आपको 350 करके देना पड़ेगा। और आपके अ-, Recheck के साथ अगर आप क्या चाहते हैं, फोटोकॉपी चाहते हैं, जिस पेपर का Recheck किया है वो पेपर अगर आप चाहते हैं कि आपको भी भेजे फोटोकॉपी करके, तो इसके लिए पार पेपर आपको 550 करके देना पड़ेगा। और यहाँ पे रेड लिंक में लाइन में एक, अ, दिया है कि a candidate can apply for all the subjects he she appeared but will get only one single chance for making online application. अगर कोई कैंडिडेट चाहे तो सभी सब्जेक्ट के लिए Recheck के लिए अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसको एक ही बार में अप्लाई करना पड़ेगा। सपोज आज एक बार ऑनलाइन में बैठ के स-, किसी भी सब्जेक्ट जैसे इंग्लिश के लिए अप्लाई किया, उसने सोचा कि कल फिर से, आ, मैथ्स के लिए Recheck का अप्लाई कर देगा, तब नहीं होगा। एक ही बार में दो सब्जेक्ट या सभी सब्जेक्ट के लिए वो अप्लाई कर सकता है। अभी how to apply, कैसे अप्लाई करना है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, मैं यहाँ पे नीचे चला आता हूँ, यहाँ पे सम-, समझ जाएंगे आप लोग। पहले क्या करना पड़ेगा, कैंडिडेट का जो रोल नंबर है, अगर माद्रासा है तो यहाँ पे राइट में क्लिक करने से बी एम ट्वेंटी लिखा आएगा, इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो बी ट्वेंटी सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद कैंडिडेट का जो रोल है वो रोल डालना पड़ेगा यहाँ पे, और नंबर जो है एडमिट कार्ड में लिखा होगा वो डाल के यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा आएगा क्या है, मार्क्स जो आप लोगों ने Recheck के लिए भेज रहे हैं उसका सब्जेक्ट का मार्क्स आप चेक करने के बाद इंक्रीज होगा, ऐसे ही कुछ नहीं है, वो मार्क्स डिक्रीज भी हो सकता है। तो आपको ये जान के ही अप्लाई करना पड़ेगा कि आपका मार्क्स इंक्रीज भी हो सकता है, डिक्रीज भी हो सकता है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू में सिलेक्ट कर देना पड़ेगा। कंटिन्यू में देने के बाद क्या होगा, ऐसे एक इंटरफेस चला आएगा। तो यहाँ पे क्या होगा देखिए, पहले तो नेम ऑफ द एग्जामिनेशन लिखा आएगा, high school leaving certificate exam examination. इसके बाद कैंडिडेट का जो नाम रहेगा, मेरे पास तो कोई रोल नंबर नहीं है इसलिए मैंने ऐसे ही आप लोगों को समझाने के लिए ऐसे ही दे दिया था, इसलिए कैंडिडेट का नाम यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट चला आएगा। इसके बाद कैंडिडेट का जो रोल नंबर है, रोल आएगा, नंबर आएगा, जिस स्कूल से उसने एग्ज़ाम दिया है उस स्कूल का नाम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद रिजल्ट क्या हुआ है, अगर पास है तो पास, डिवीज़न है तो फर्स्ट डिवीज़न, सेकंड डिवीज़न, ऐसे करके चला आएगा। अभी क्या करना पड़ेगा, अगर किसी कोई चाहता है कि, कि रीचेकिंग विथ फोटोकॉपी, फोटोकॉपी के साथ उस अगर वो Recheck करना चाहता है तो उसके लिए पर सब्जेक्ट में 550 करके देना पड़ेगा, मैंने पहले ही बताया था। और ओनली सिर्फ Recheck करना चाहता है तो पर पेपर के लिए उसको 350 करके देना पड़ेगा। इसके बाद जो जो सब्जेक्ट में Recheck करना है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर सकता है। सिलेक्ट करने के बाद जितना सब्जेक्ट सिलेक्ट करेगा तो उसका अमाउंट यहाँ पे पेएबल अमाउंट टोटल करके चला आएगा। इसके बाद total marks secured in the examination, वो एग्जाम में कितना मार्क्स मिला था उसको यहाँ पे शो करेगा। इसके बाद नीचे 11 नंबर पे है, वहाँ पे क्या करना करे, पड़ेगा, पहले जो मैंने बताया था कि ओरिजिनल एडमिट कार्ड का स्कैन कॉपी करके रखना पड़ेगा, तो वह 500 के बी के अंदर रिसाइज करके यहाँ अपलोड करना पड़ेगा। इसके बाद 12 नंबर पे है एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, उसका एड्रेस डालना पड़ेगा। 13 नंबर पे मोबाइल नंबर, वो एसेंशियल है, मस्ट है, क्योंकि जब आप ऑनलाइन सबमिट करेंगे उसी मोबाइल नंबर पे एप्लीकेशन रिसिप्ट नंबर, जिसको ए आर एन नंबर भी कहता है, वो आएगा। और 14 नंबर पे है ईमेल आईडी, तो यहाँ पे ईमेल आईडी भी डालना पड़ेगा। इसके बाद 15 नंबर पे आ, नीचे आ जाएगा कि I am not robot करके एक लिखा आएगा। यहाँ पे सेम पहले जैसे क्या करना पड़ेगा, उस बॉक्स में राइट सिलेक्ट करना पड़ेगा, तो राइट साइन आ जाएगा। इसके बाद कंफर्म एंड पे क्लिक करने के बाद क्या होगा, नेक्स्ट पेज में चला आएगा। तो यहाँ पे मेरे पास तो कोई रोल नंबर नहीं है, कोई एडमिट कार्ड का स्कैन कॉपी भी नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे आप लोगों को नेक्स्ट पेज शो नहीं कर पा रहा हूँ। तो नेक्स्ट पेज में क्या आएगा, आप कैसे पेमेंट करना चाहते हैं वो चला आएगा, जैसे debit card, credit card, net banking. तो डेबिट कार्ड मतलब है आप एटीएम कार्ड जो रहता है उसको ही डेबिट कार्ड कहता है। तो डेबिट कार्ड में दो ऑप्शन है, अगर आपका मोबाइल नंबर बैंक के साथ लिंक है तो आप क्या कर सकते हैं, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला आएगा, आप वो ओटीपी डाल के पेमेंट कर सकते हैं। और नहीं तो debit card with ATM pin तीसरा ऑप्शन रहता है, वहाँ पे भी आप जाके क्या करते हैं, आपका डेबिट कार्ड नंबर जो कार्ड एटीएम कार्ड के सामने जो 16 डिजिट का नंबर रहता है वो डालने के बाद सीवीवी नंबर डालना पड़ेगा। इसके बाद आपका एटीएम पिन डालने के बाद भी आप पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के तुरंत बाद ही आपको क्या होगा, आपके मोबाइल नंबर पे एक एआरएन नंबर चला आएगा, वो आपको सेव करके रखना पड़ेगा क्योंकि वो बाद में आपको चाहिए होगा। तो वो जब एआरएन नंबर मिल जाएगा तब आप क्या कर सकते हैं, बाद में अगर आप यहाँ पे फिर से आप सेबा के वेबसाइट में जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिखाएगा कि रीप्रिंट योर एक्नॉलेजमेंट नंबर। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आपने जो पेमेंट किया है इसका इनवॉइस आप प्रिंट करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे जब मोबाइल पे ए आर एन नंबर मिल जाएगा, यहाँ पे ए आर एन नंबर डाल के क्या कर सकते हैं, सर्च एंड डाउनलोड में क्लिक करने से आपका इनवॉइस का आप प्रिंट ले सकते हैं। और आपका जो आपने अप्लाई किया है वो उसका स्टेटस क्या है, तो वो जानने के लिए आप कभी भी सेबा के वेबसाइट में जाके नीचे आके यहाँ पे देख सकते हैं कि know your payment and application status. यहाँ पे आपका रोल नंबर देके चेक स्टेटस में क्लिक करने से आपका वर्तमान स्थिति क्या है वो आप जान सकते हैं। तो वही है Recheck का पूरा सिस्टम एंड प्रोसीजर। और Recheck के एप्लीकेशन के थर्टी डेज के अंदर आपको आपके मोबाइल पे इंफॉर्मेशन चला आएगा कि आपका स्थिति क्या है, मार्क्स बढ़ा है कि नहीं। अगर आपका मार्क्स इंक्रीज हुआ है तो आपको तभी हाँ, उन लोगों के ऑफिस में जाना पड़ेगा, सेबा के ऑफिस में जाके आपको आपका पुराना मार्कशीट सबमिट करना पड़ेगा और तब जाके आपको आपका नया मार्कशीट मिल जाएगा। सो, मैं आशा करता हूँ कि मेरे इस इंफॉर्मेशन से आप लोगों को थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा। तो that's all for today, thank you very much.